हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन। बच्चों क्वेश्चन में पूछ रहा है pair of compounds with incorrect relation is. Okay बच्चों, तो चार पेयर दे रखे हैं, साथ में उनकी रिलेशन भी दे रखे है, रिलेशनशिप भी दे रखे है, तो इनकरेक्ट बतानी है कहाँ पर है। अब ये दे रखा है बच्चों डायस्टीरियोमर्स, इनएंशियोमर्स, ये क्या होते हैं बच्चों? ये आपके स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं। स्टीरियो आइसोमर्स ऐसे आइसोमर्स होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होता है, बॉन्ड कनेक्टिविटी भी सेम होती है, बस ग्रुप्स का ना स्पेशल अरेंजमेंट डिफरेंट हो जाता है बच्चों। इनएंशियोमर्स जो होते हैं बच्चों, ये क्या होते हैं बच्चों? ये होते हैं non superimposable mirror images of each other. और डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं? ये वो स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं which are not the mirror images of each other. Okay बच्चों, जो कि क्या नहीं होते हैं बच्चों, एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं होते हैं। अब इनएंशियोमर्स जो होते हैं ना, एसेंशियली ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स होते हैं बच्चों। ऐसे कंपाउंड्स जो, अ, plane of plane polarised light को क्या करते हैं, रोटेट करते हैं जब वो उनसे पास करती है बच्चों। ओके, तो, अ, इनएंशियोमर्स ऑप्टिकली एक्टिव है, तो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड के पास क्या नहीं होना चाहिए, ना तो कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री होना चाहिए बच्चों, मतलब ऐसा कोई प्लेन नहीं होना चाहिए जो उस कंपाउंड को दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड करे और दोनों इक्वल हाफ एक दूसरे की मिरर इमेज हो, और ना ही कोई सेंटर ऑफ सिमेट्री होना चाहिए, मतलब ऐसा सेंटर नहीं होना चाहिए वहां पर जिसमें आगे पीछे जाने से आपको सेम ग्रुप्स मिल जाए। ओके बच्चों, तो अगर दोनों में से कोई एक भी प्रेजेंट हो जाएगा ना तो कंपाउंड आपको ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। अब बात करें अगर रिलेशंस की, तो रिलेशंस कैसे निकालते हैं बच्चों? रिलेशन हम निकालते हैं, सबसे पहले तो हम यही चेक करते हैं दो बंदों में कि वो क्या वो स्टीरियो आइसोमर्स है, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, बॉन्ड कनेक्टिविटी भी सेम हो, इतना ही देखना है। ओके, उसके बाद, अ, ठीक है, बाद, बाद की बात है। ओके, स्पेशल अरेंजमेंट चाहे ना भी देखो एक बार। ओके, फिर हम चेक करते हैं क्या वो जो दो गिवन कंपाउंड्स है क्या वो दूसरे की मिरर इमेज है। ओके, तो आंसर या तो आएगा आपका यस, हाँ जी वो मिरर इमेज है, या फिर आपका आंसर आएगा नो, मिरर इमेज नहीं है। अगर आपका आंसर आया नो, तो आप क्या करो बच्चों, किसी एक कंपाउंड को ना रोटेट करके देखो। ओके बच्चों, क्या करके देखो बच्चों, रोटेट करके देखो। अगर वो दूसरे कंपाउंड में चेंज हो गया, मतलब दूसरे कंपाउंड के साथ वो सेम हो गया, तो क्या होंगे बच्चों, तो कंपाउंड्स आपके आइडेंटिकल होंगे। आइडेंटिकल्स को हम होमोमर्स भी कहते हैं बच्चों। ओके, और अगर वो नहीं हुआ, अगर फिर भी डिफरेंट रहे आफ्टर रोटेशन दोनों, तो वो क्या होंगे, डायस्टीरियोमर्स होंगे। क्या होंगे बच्चों, डायस्टीरियोमर्स होंगे। अगर हमने पूछा कि भाई मिरर इमेज है, आंसर आया यस, तो उसमें क्या करो बच्चों, प्लेन ऑफ सिमेट्री चेक करो, किसी एक में भी चेक कर लो। अगर किसी एक में भी प्लेन ऑफ सिमेट्री हुआ, ओके बच्चों, मतलब कि एक में ही चेक कर लो, मिरर इमेज है तो दूसरे में भी हो गई बच्चों। आंसर अगर यस आया तो कंपाउंड्स आपके आइडेंटिकल हो जाएंगे, और अगर आंसर आया नो तो कंपाउंड्स क्या होंगे बच्चों, इनएंशियोमर्स। ओके बच्चों, कंपाउंड्स क्या हो जाएंगे ऐसे में, इनएंशियोमर्स आपके हो जाएंगे। तो यस पे क्या है, आइडेंटिकल है, नो पे क्या है, इनएंशियोमर्स है। ओके बच्चों, नो पे क्या होंगे, इनएंशियोमर्स वो हो जाएंगे। ओके, क्योंकि भाई प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गया तो ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गए ना बच्चों। ओके, तो mirror image optically inactive compounds की मतलब आइडेंटिकली कंपाउंड है। ओके बच्चों, चलो पहले में चेक करते हैं, तो क्या ये इनका मोलिकुलर फॉर्मूला सेम है बच्चों? पाँच मेंबर की रिंग दोनों के पास है, दोनों के पास दो एच ग्रुप है, बिल्कुल सेम है बच्चों। ओके, बॉन्ड कनेक्टिविटी भी सेम है बच्चों। ओके, एडजेसेंट कार्बन पे दो एच ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं। फिर चेक करते हैं क्या ये एक दूसरे की मिरर इमेज होंगे? नहीं बच्चों, मिरर इमेज नहीं होंगे, क्योंकि अगर इसमें यहाँ पर ये सेम साइड पर है ना दोनों ओ एच ग्रुप, तो मिरर इमेज जो बनेगी ना उसमें भी ये सेम साइड पर ही रहेंगे, लेकिन यहाँ पर ये अपोजिट साइड पर दे रखे हैं, तो मिरर इमेज तो ये एक दूसरे की नहीं है। तो मिरर इमेज नहीं है तो फिर क्या करो बच्चों, किसी को उठा के रोटेशन दे के देखो बच्चों। ओके, तो अगर हम जैसे मान लो इस वाले को रोटेशन दे, ओके बच्चों, रोटेशन ये देने का ये मतलब नहीं कि आपने ओ एच ग्रुप को पकड़ के घुमा दिया केवल, नहीं, पूरे मॉलिक्यूल को घुमा दो कैसे भी, जैसे आपका मन करे, आगे पीछे उल्टा नीचे, जैसे कॉइन टॉस करते हैं, ओके बच्चों, उस टाइप से। ओके बच्चों, घुमा के देखना आपको, उस तरह से रोटेट करके देखना, तो कैसे भी रोटेट कर लो बच्चों, आपके पास ना ऐसी पॉसिबिलिटी आएगी ही नहीं कि दोनों ओ एच जो है ना वो अपोजिट साइड पे आ जाए, मतलब आफ्टर रोटेशन भी क्या रहेंगे बच्चों, ये डिफरेंट ही रहेंगे। तो अगर ऐसा है, अगर ऐसा है बच्चों, तो ये क्या होंगे, डायस्टीरियोमर्स होंगे। नहीं तो आप वो जो बात थी कि डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं, नो, ये होते हैं बच्चों दो stereo isomers which are not the mirror images of each other. तो ये क्या है बच्चों, मिरर इमेज थोड़ी ना एक दूसरे की, लेकिन स्टीरियो आइसोमर्स तो है, बॉन्ड कनेक्टिविटी भी सेम है। ओके बच्चों, ग्रुप्स का स्पेशल अरेंजमेंट डिफरेंट है बच्चों, O H same side, O H different side, तो ये वाला तो करेक्ट है बच्चों, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। अब इसमें देखो बच्चों, ओके, तो क्या ये मिरर इमेज है एक दूसरे के? ओके बिल्कुल है बच्चों मिरर इमेज, क्योंकि अगर इस कंपाउंड के बिल्कुल ठीक सामने आप मिरर रखोगे ना तो ये टुवर्ड्स दी, ये जो वेज वाला सी एल है टुवर्ड्स दी ऑब्जर्वर वाला, ये कैसे दिखाई देगा, अवे फ्रॉम दी ऑब्जर्वर दिखाई देगा बच्चों, ओके मिरर इमेज में। ओके, तो मिरर इमेज तो है। अब क्या इनमें कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री है बच्चों? तो हम देख सकते हैं कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं है। कैसे चेक कर सकते हैं, देखो ऐसे चेक कर सकते हैं। यहाँ पर ये कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड आपका कैसा है बच्चों, sp3 हाइब्रिडाइज्ड है। ओके, तो इस पे आपके मान लो ये दो ग्रुप्स हैं ऐसे, ये वाले इन प्लेन है। ओके, यहाँ से ये जो Cl है टुवर्ड्स दी ऑब्जर्वर, हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, away from the observer. Okay, तो हम देख सकते हैं इसमें कोई भी प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है बच्चों। ओके, क्या नहीं है, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। ओके, तो ये क्या होगा बच्चों, ये आपके इनएंशियोमर होंगे। ओके, तो ये, ये वाला भी रिलेशन करेक्ट है। नहीं तो देखो आप इसको ऐसे भी देख सकते हो, कंपाउंड में एक ही कायरल कार्बन है। कायरल कार्बन मतलब ऐसा कार्बन जिसके चारों ग्रुप्स, जिसके ऊपर चारों ग्रुप्स क्या लगे हो डिफरेंट हो, वो यही है बच्चों। ओके, अगर एक ही कायरल कार्बन होगा ना कंपाउंड में तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा। ओके, अगर उसकी मिरर इमेज दे रखी है साथ में तो वो इनएंशियोमर्स ही है बच्चों। क्या है, इनएंशियोमर्स ही है। ओके, फिर दूसरा इसमें बात करें बच्चों, तो क्या ये एक दूसरे की मिरर इमेज है? तो मिरर इमेज तो ये नहीं है बच्चों। ओके, लेकिन स्टीरियो आइसोमर्स जरूर है। पहले वाले में हम चेक कर सकते हैं कि चार कार्बन की चेन, चार कार्बन की चेन और एक सीएल, तो स्टीरियो आइसोमर्स तो है, बॉन्ड कनेक्टिविटी भी सेम है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी सेम है। इसमें बच्चों चार कार्बन की चेन और एडजेसेंट पोजीशन पे सीएल, चार कार्बन की चेन, एडजेसेंट पोजीशन पे Cl। तो मोलिकुलर फॉर्मूला भी सेम है, बॉन्ड कनेक्टिविटी भी सेम है, बस ग्रुप्स का स्पेशल अरेंजमेंट डिफरेंट है। ओके बच्चों, क्योंकि यहाँ पर दोनों सीएल आपके टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर है, यहाँ पर एक टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर है और एक away from the observer. Okay बच्चों, मतलब एक जगह सेम साइड पर है, एक जगह ऑपोजिट साइड पर है बच्चों। तो मिरर इमेज नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे बच्चों? क्योंकि देखो स्टीरियो आइसोमर्स है इतना पता लग गया, लेकिन मिरर इमेज नहीं है। ओके, अगर ये मिरर इमेज नहीं है, स्टीरियो आइसोमर्स है, तो क्या होंगे बच्चों? डायस्टीरियोमर्स होंगे, क्योंकि मिरर इसमें अगर यहाँ पर दोनों सीएल सेम साइड पर है तो मिरर इमेज में भी तो सेम साइड ही आने चाहिए बच्चों, तो डायस्टीरियोमर्स ही होंगे बच्चों। ओके, बाकी इनको रोटेशन से भी आप सेम नहीं कर पाओगे। ओके बच्चों, ऐसे भी हम देख सकते हैं कि डायस्टीरियोमर्स हैं, तो ये रिलेशन भी आपको एकदम करेक्ट ही दे रखा है। नेक्स्ट वाले पे चलते हैं बच्चों। देखो इसमें क्या है कि मिरर इमेज है बच्चों, ओके, स्टीरियो आइसोमर्स भी है, मिरर इमेज भी है बच्चों। ओके, चार कार्बन की चेन, एक मिथाइल ग्रुप, चार कार्बन की चेन और दो नंबर पे मिथाइल ग्रुप दोनों में ही। तो मिरर, ये मिरर इमेज भी है, क्योंकि इसके सामने अगर मिरर रखोगे तो बिल्कुल यही बन जाएगा बच्चों, जैसे हमने सेकंड वाले में देखा था बच्चों। लेकिन इस बार क्या है, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। कैसे प्रेजेंट है वो देखो बच्चों, कार्बन है, एक चेन ये रही, एक, एक ग्रुप, ये प्लेनर वैलेंसीज हो गई, ये मिथाइल ग्रुप हो गया बच्चों। ओके, और ये क्या हो गया आपका, हाइड्रोजन हो गया। क्या हो गया बच्चों, हाइड्रोजन हो गया। हम ना इसमें इस तरह से प्लेन ऑफ सिमेट्री डालें। ओके, देखो इसको हम ऐसे विजुअलाइज कर सकते हैं, एक क्यूब के अंदर रखो इसको, क्यूब के सेंटर पे कार्बन होगा बच्चों। ओके, और एडजेसेंट पोजीशन पे आपके ग्रुप्स लगे होंगे, जैसे ई टी, इसको C H two C H three को इथाइल ग्रुप बोलते हैं बच्चों। ओके, यहाँ पर ये छोड़ दो, ये इस पे आ जाओ बच्चों, इस पर मान लो आपने हाइड्रोजन रख दिया। ओके बच्चों, फिर इसको छोड़ दो, इसको ये यहाँ पर, ओके, यहाँ पर मान लो आपने एक ये वाला मिथाइल रख दिया कोई सा भी, और यहाँ पर आपने दूसरा मिथाइल रख दिया। तो यहाँ से एक ऐसा प्लेन डालो जो, जो कंटेन करे इथाइल ग्रुप, हाइड्रोजन और कार्बन को, तो वो प्लेन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर प्रेजेंट होगा ना बच्चों। ओके बच्चों, क्या होगा, वो वाला प्लेन ऑफ सिमेट्री आपका प्रेजेंट होगा। ओके, तो ये कैसे हो जाएँगे बच्चों, आइडेंटिकल होंगे, इनएंशियोमर्स नहीं होंगे। ओके, नहीं तो आप ये भी देख सकते हो कि यहाँ पर कायरल कार्बन तो है नहीं, ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड है, क्योंकि यहाँ पर दो ग्रुप्स तो सेम ही हो गए ना कार्बन के। सो इनकरेक्ट रिलेशन कहाँ पर दे रखा है, फोर्थ में दे रखा है, इनएंशियोमर्स नहीं होंगे, आइडेंटिकल ये होंगे। Correct answer will be option 4। I hope आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। थैंक यू बच्चों।